हेलो एवरीवन, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, show that log 1 plus iota x is equal to 1 upon two log 1 plus x square plus iota tan inverse x। तो ये हमने शो करना है। ऐसी जो हमारी प्रॉब्लम्स आती है ये आती है functions of a complex variable में, तो वहाँ पर इसको हम डायरेक्टली यूज़ करेंगे, लेकिन आज इसको हम शो कर लेते हैं। इसका करते हैं हम सॉल्यूशन। सबसे पहले हमारे पास जो फॉर्म है वो क्या है, log 1 plus iota x, ये हमने लिख लिया। इसमें जो हमारी कॉम्प्लेक्स फॉर्म है जो ब्रैकेट के अंदर है 1 प्लस आयोटा एक्स, सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। तो हम लिखेंगे यहाँ let 1 plus iota x, this is a complex form. और कॉम्प्लेक्स फॉर्म को जब हम कन्वर्ट करते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में तो उसको हम इक्वेट करते हैं r cos theta plus iota sine theta के इक्वल। ओके, अब यहाँ पर जो हमारा इस इक्वेशन में जो हमारा इमेजिनरी पार्ट है और रियल पार्ट है इसको हम इक्वेट करेंगे। तो जो हमारा रियल पार्ट है वो कौन सा है, 1, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में, और लेफ्ट और राइट हैंड साइड में हमारा क्या है, आर कॉस थीटा, ठीक है, से इक्वेशन नंबर 1। और जो हमारे इमेजिनरी पार्ट है जिसके साथ हमारा आयोटा लगा हुआ है वो लेफ्ट हैंड साइड में है एक्स और राइट हैंड साइड में है आर साइन थीटा, ठीक है। ये तो बहुत इजी होता है, ये आपको पता ही होगा। से इक्वेशन नंबर 2। अब हमने क्या करना है, इक्वेशन नंबर 1 को और 2 को स्क्वायर करना है, ऐड करना है और देखना है हमारे पास क्या बनता है। तो हमने सबसे पहले जो लेफ्ट हैंड साइड, जो राइट हैंड साइड है आर साइन थीटा और आर कॉस थीटा, इसको स्क्वायर किया और ऐड किया, तो ये हमारा बन जाएगा r square cos square theta plus sine square theta. Okay, उसके बाद जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है इसको हमने स्क्वायर किया और ऐड किया, तो ये हमारा बन जाएगा 1 का स्क्वायर क्या होता है 1 और एक्स का स्क्वायर होता है x square. Okay, cos square theta plus sine square theta, ठीक है, इतनी फॉर्म ये हमारी क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक के अकॉर्डिंग ये होती है इज इक्वल टू 1, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर इंटू 1, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर is equal to 1 plus x square. और यहाँ पर हमारे पास जो आर की वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी, under root 1 plus x square. यहाँ पर ओनली हमने पिक की है पॉजिटिव वैल्यू, जो नेगेटिव वैल्यू है उसको हम नेगलेक्ट करेंगे, ठीक है, हमने लेनी ओनली पॉजिटिव वैल्यू।
ठीक है। अब हमारा क्या बनेगा, ये हमारी आ गई आर की वैल्यू, इसको कह देंगे इक्वेशन नंबर थ्री। अब हमने क्या करना है, इक्वेशन नंबर टू को वन के साथ डिवाइड करना है और हमने एक दूसरी फॉर्म बनानी, इसमें हम थीटा की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो इक्वेशन नंबर टू को जब हमने इक्वेशन नंबर वन से डिवाइड किया तो हमारा क्या बन जाएगा, r sine theta upon r cos theta. तो साइन थीटा ऊपर है उसके और ये किसके इक्वल है, एक्स के, तो बन जाएगा एक्स अपॉन वन, आर से आर कैंसिल, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, sine theta upon cos theta tan theta. ठीक है student, is equal to x, और यहाँ पर हमारे पास जो थीटा की वैल्यू आई वो क्या आई, टेन इनवर्स एक्स से इक्वेशन नंबर फोर। अब हमने क्या करना है, अब जो हमारा मेन मकसद है log one plus iota x को लिखना है। Now log one plus iota x is equal to, जो हमारी इतनी फॉर्म है complex form one plus iota x, इसकी जो हमने वैल्यू लेट करी थी r cos theta plus iota sine theta, इसको हमने लिखना है। तो लॉग तो एज इट इज़ रहेगा, लिखेंगे लॉग आर ब्रैकेट में cos theta plus iota sine theta. ये जो लॉग आर है ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है, लॉग आर तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन cos theta plus iota sine theta किसके इक्वल होता है, एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा के। ओके स्टूडेंट, ये हमारी बन गई लॉग की प्रॉपर्टी। कौन सी property, log a into b is equal to log a plus log b. ठीक है, तो इस तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ये क्या बन जाएगा, log a into log b. यहाँ पर ए डिनोट कर रहा है आर और बी कर रहा है एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा। इसको हम चेंज भी कर सकते हैं कि ए हम इसको भी कह सकते हैं एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा को, और बी को कह और आर को और आर को कह सकते हैं हम बी। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, log r plus log exponential iota theta. अब ये लॉग आर तो एज इट इज़ रहेगा, और हमें पता है कि लॉग की प्रॉपर्टी होती है, जो पावर होती है वो आगे आ जाती है और मल्टीप्लाई में आ जाती है आगे, तो ये बन जाएगा iota theta into log e. Log e की वैल्यू होती है वन, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, log r plus iota theta. अब हमने जो आर की वैल्यू फाइंड करी थी, जो इक्वेशन नंबर थ्री है, और हमने जो थीटा की वैल्यू फाइंड करी थी वो हम यहाँ पुट कर देंगे, और ये हमारा क्या बन जाएगा, लॉग आर की वैल्यू क्या थी, under root one plus x square, one plus under root x square and plus iota theta. Theta की वैल्यू क्या थी, tan inverse x, tan inverse x. Okay student, अब हमने क्या करना है, one plus x square, under root one plus x square को हम कैसे लिख सकते हैं, लॉग ब्रैकेट में one plus x square power one one by two plus iota tan inverse x, ऐसे लिख लिया। हमें पता है कि जो लॉग की प्रॉपर्टी होती है, जो पावर होती है वो आगे मल्टीप्लाई में आ जाती है, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, one upon two log one plus x square plus iota tan inverse x. ठीक है, तो हमने यही प्रूफ करना था। देखें हमने यही प्रूव करना था और ये हमने प्रूव कर लिया। बहुत ईजी है। ये हम function of a complex variable के जब हम करेंगे तो वहाँ पर हम डायरेक्टली यूज़ करेंगे, जो उसकी आगे रहती है हाइपरबोलिक फंक्शन और ग्रेगरी सीरीज़, तो वहाँ पर हम इसको डायरेक्टली यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने बता दिया है, तो आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। सो अब चलते हैं आगे। अल्लाह हाफिज़।